So hello guys, welcome back to Traidev. So friends, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा, आज हम बहुत ही बेसिक बट एडवांस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, जिसके अंदर सिंपल आप कैसे मल्टीपल Buttons पे सिंपल क्लिक लिसनर लगा सकते हैं, राइट। अगर आप कोई भी, लाइक जैसे मैंने आपको बताया था कि आप कोई भी बटन से SETOnclickListener बनाने के लिए आपको, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ बना के, बटन वन, ओके, एंड यहाँ पे फिर आपको B T one find view by I D, ये तो आपको पता ही है, B T one, okay. So click listener लगाने के लिए आपको button one dot set on click listener new on click listener, ये लग गया हमारा क्लिक लिसनर। बट गाइज अगर ये चीज़ आपको बीस बटन में लगानी हो, मैं तो यहाँ पे सीधा पाँच का लेआउट बनाया मैंने आपके लिए अभी, ठीक है। सिंपल सपोज करो अगर आपको ये बीस बटन के लिए बनाना है, तो वैसे तो आप बीस बटन नहीं बनाओगे, क्लिक लिसनर एक रिसाइकलर व्यू होता है एक्टिविटी, वो आप यूज़ कर सकते हो। बट इन केस आपके पास मल्टीपल Views हैं जिन पे आपको क्लिक लिसनर लगाना है, it's not about only button, केवल बटन के लिए नहीं, आप किसी भी व्यू के लिए क्लिक लिसनर आपको यूज़ करना है अगर, तो आप कैसे यूज़ करेंगे। सो सिंपल आपको अपनी मेन एक्टिविटी में जाना है। सो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको ये बटन वगैरह तो बनाने ही पड़ेंगे। लाइक मैं यहाँ पे आपको बटन बना के दिखाता हूँ, multiple button four, button B T five, okay. तो मैंने फाइव बटन का यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स बना लिए, एंड देन मुझे यहाँ पे आपको सिंपल यही चीज़ दोबारा करनी है। ये भी थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, बट आपको मल्टीपल Views के लिए करना ही पड़ेगा। और बाकी यार अगर आप कॉटलिन में, अभी तो आप जावा में कोड कर रहे हो बिकॉज स्टार्ट जावा से ही करना चाहिए, उसके बाद अगर आप कॉटलिन यूज़ करोगे जो कि एंड्रॉयड की ही लैंग्वेज है, सो वो बहुत ज़्यादा ईजी है, ओके। सो आप बार बार इनके लिए ये डिफाइन करने की बजाय आप ये हटा दीजिए। देन आपको यहाँ पे ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी के अंदर जाना है, एक्सटेंड एक्टिविटी में यहाँ पे आपको इंप्लीमेंट करना है व्यू OnClicklistener, या फिर आप इसमें OnClicklistener, जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे view dot on click listener implement हो जाएगा। और यहाँ पे आपको जैसे कि ये एरर दिखा रहा है, तो आप इस बल्ब पे क्लिक करेंगे और इंप्लीमेंट मेथड, या फिर आप यहाँ पे क्लिक करके ऑल्ट एंटर करके इंप्लीमेंट मेथड भी कर सकते हैं। तो ये देखिए हमें दो मेथड दे रहा है ओवरराइट करने के लिए, तो यहाँ पे ऑन क्लिक को ओवरराइट करना है, ओके। सो देखिए आपका ऑन क्लिक व्यू आ जाएगा। सो बट ये तो एक ही आया, आप सबको कैसे इसमें यूज़ करेंगे? देखिए इसका बहुत ही ईजी तरीका है। सबसे पहले आपको एक काम और करना पड़ेगा, SETOnclicklistener सिंपल आपको लिखना है और यहाँ पे इसको दिस पास करना है, राइट। दिस मीन्स आपको इस एक्टिविटी का कॉन्टेक्स्ट पास करना है इसके अंदर, और SETOnclicklistener की कमांड यूज करनी है। सो मैं इसको एज इट इज कॉपी कर दूंगा। अगर आप ये नहीं लिखेंगे तो आपका ये वर्क नहीं करेगा। Two three four five, okay, simple काम खत्म। अब आपको यहाँ पे जाना है आपके बटन के क्लिक्स पे कि आपको क्लिक कैसे मिलेंगे। तो गाइज यहाँ पे आपको टाइप करना है SWITCH और व्यू को लेना है यहाँ पे और गेट आई डी, और यहाँ पे आपको एज इट इज जैसे हम SWITCH case यूज करते हैं, case R dot I D dot अब आपकी काम आएंगी ये वाली आईडी जो आपने इन बटन, Buttons को दी है यहाँ पे, ये आईडी, और आप ये भी कह सकते हैं ये आईडी। ओके, तो आपको यहाँ पे जैसे आपको पता है बटन वन मिल गया आपको, इन ऑब्जेक्ट से कोई काम नहीं है, इनका कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे जैसे आपको बटन वन मिल गया। ओके, सो अब यहाँ पे आप टोस्ट मैसेज अगर प्रिंट कराना चाहें, getApplicationContext button one is pressed या क्लिक। ओके, एंड यहाँ पे आपको कंडीशन में ब्रेक भी देना है। और ज़रूरी नहीं है आप टोस्ट मैसेज प्रिंट करा, आप कुछ भी प्रिंट करा सकते हैं, कुछ भी। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं, पहले दो Buttons को टेस्ट करते हैं। ये मैंने यहाँ पे टू डाल दिया, you press second button. Okay, तो चलिए इसको रन करते हैं। और फ्रेंड्स जब तक ये रन हो रहा है, एमुलेटर स्टार्ट हो रहा है, तब तक आप प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो को लाइक करते हैं, ओके, सो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। सो तब तक ये एमुलेटर रन हो जाएगा। फ्रेंड्स ये हमारे प्रीवियस वीडियो का ऑब्जेक्ट है, अगर आपने कस्टम प्रोग्रेस बार वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाइए, उसको देखिए एंड आप कस्टम प्रोग्रेस बार कैसे बना सकते हैं वो भी आप इसमें सीख जाएंगे। तो देखिए हमारा ऐप रन होने वाला है और ये हमारा ऐप रन हो गया। तो देखिए अभी मैं बाकी पे क्लिक करूंगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं क्लिक बटन वन करता हूं तो देखिए यहाँ पे टोस्ट में से दिख रहा होगा click button one, button one is clicked. And मैं सेकंड पे क्लिक करता हूँ, देखिए बटन टू इज क्लिक। सो अब यहाँ पे कुछ भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, कुछ भी मतलब कुछ भी। अगर आपको बटन का टेक्स्ट चेंज करना है तो अब यहाँ पे देखिए, अ, मैं यहाँ पे बटन वन का ही टेक्स्ट चेंज कर देता हूँ, dot set text clicked. Okay, and as it is आप बाकी Buttons को भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे, यहाँ पे मुझे नाम आईडी चेंज करनी है थ्री, और ज़रूरी नहीं आप ऑर्डर में दें, आप किसी भी ऑर्डर में दे सकते हैं, it's up to you. And ये थ्री एंड ये फोर, थोड़ा जल्दी हो जाती है कभी कभी, एंड ये फाइव। तो चलिए इसको रन करते हैं। तो देखिए इंस्टॉल हो गया, वन टाइम ही टाइम लेता है बस। सो देखिए मैंने क्लिक बटन वन करा, clicked, टेक्स्ट चेंज हो गया, क्लिक थ्री clicked. यहाँ पे अभी भी टोस्ट मैसेज यहाँ पे टोस्ट किया जाएगा, click button clicked. So friends ये थी आज की वीडियो। अगर आपको क्लिक लिसनर समझ में आया हो कि आप view dot OnClickListener कैसे इंप्लीमेंट करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, और नहीं समझ में आया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए कि क्यों नहीं समझ में आया, मैं वहाँ पे आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड्रॉइड की, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लो, क्योंकि नेक्स्ट टाइम मिलने के लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा।